हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं Public Garage. तो भाई आज हमारे सामने खड़ा है BMW X4 का बच्चा Tata Curv. इलेक्ट्रिक वेरिएंट हमारे सामने खड़ा हुआ है, सामने से होती है चार्ज भाई। ईवी आपके नियरेस्ट शोरूम में शायद अवेलेबल हो गई होगी बहुत ही जल्दी। पेट्रोल और डीजल की भी जल्दी हो जाएंगी अवेलेबल। अब सबसे अच्छी क्या चीज़ में हो गई भाई, आपकी जो चाबी है टाटा की हो गई है बड़ी प्रीमियम। जैसे पहले स्टैंडर्ड देखने को मिलती थी तो अब काफ़ी प्रीमियम की कर दी है गाड़ी की। और जो भाई इसके डी आर एल्स हैं, ओए होए होए कातिलाना, बहुत ही अमेजिंग लुक आती है भाई गाड़ी की। सबसे बढ़िया चीज़ जो इसमें लुक आती है रियर से, वो तो चलेंगे आगे बाद में बात करेंगे उसकी। फिलहाल करते हैं ईवी कॉन्सेप्ट की बात। फ्रंट में आपको यहाँ पे कनेक्टेड डी आर एल्स देखने को मिल जाते हैं विद अ सीक्वेंशियल इंडिकेटर। नीचे यहाँ पे आपको एलईडी हेडलैम्प्स का सेटअप देखने को मिल जाएगा और नीचे ही फॉग लैम्प देखने को मिल जाएंगे, जिनका थ्रो काफ़ी अच्छा है, विजिबिलिटी अच्छी होने वाली है गाड़ी की। और साइड में यहाँ पे आपको मिल जाएंगे एयर डैम्स, पूरी ब्लैक पियानो में फिनिश देखने को मिल जाएगी। और सबसे अच्छी क्या चीज़ है भाई, नीचे की ग्रिल काफ़ी बढ़िया देखने को मिलती है, मस्कुलर सी फ्रंट से। एंड यहाँ पे आपको फ्रंट में थ्री सिक्सटी कैमरा भी ऑफर किया गया है। और गाड़ी की सबसे ज़बरदस्त है हाइट, ग्राउंड क्लियरेंस 209 एम एम का देखने को मिल जाता है। बहुत ही अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस इस गाड़ी के अंदर आपको ऑफर किया गया है। और जैसे कि हमें पता है भाई, टाटा कहीं भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता अपने वाइपिंग क्वालिटी में, तो एरो ट्विन जैसे हमें इसमें वाइपर क्वालिटी देखने को मिल जाती है। और कसम से बता रहा हूँ भाई, BMW X4 जो सीरीज़ है उसका सच्ची में बच्चा लग रहा है। जब ऑन रोड आने वाली है ना, बहुत ज़बरदस्त लगने वाली है गाड़ी। बाकी चलते हैं एक बार साइड प्रोफाइल में और देखते हैं कि वहाँ क्या क्या चीज़ें ऑफर की गई। एक तो सबसे अच्छी चीज़ क्या मुझे लगी भाई, साइड में ना आपको जो ग्लाइडिंग है इसकी ब्लैक पियानो में दे दी गई है, बहुत ही ज़बरदस्त शाइनिंग वाली। डायमेंशंस की बात की जाए तो four three one zero length, one eight one zero width and one six three seven M M height देखने को मिल जाए। एंड 2560 का व्हील बेस हो गया, चारों के चारों डिस्क ब्रेक हो जाते हैं इस गाड़ी के। और टायर प्रोफाइल की बात की जाए इसमें तो यहाँ पे हमें मिल जाते हैं two sixteen fifty five by R eighteen inches के अलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं। ब्लैक पियानो में पूरी की पूरी व्हील आर्च, आप इसको ग्लाइडिंग बोल सकते हैं। ईवी की बैजिंग हो गई। ब्लैक पियानो में आपको ओ आर वी में विद टर्न इंडिकेटर, नीचे आपको कैमरा देखने को मिल जाता है जिसकी क्वालिटी होने वाली है बहुत ही ज़बरदस्त। और इसमें एक बहुत ही अच्छा फीचर और आप कह सकते हैं कि जैसे ही आप गाड़ी को अनलॉक करेंगे ना, तो यहाँ पे आपको डोर लाइट दे रखी है, डोर हैंडल लाइट छोटी सी वाइट कलर में आपको दिख रहा होगा, तो वो जलती रहती है जब आप गाड़ी को करते हैं अनलॉक। और यार इसका थोड़ा लॉक करने का तरीका जो मुझे लगा थोड़ा सा क्वाइट डिफिकल्ट लगा। पहले अंदर से आपको प्रेस करनी पड़ेगी, फिर बाहर से उसको आपको अनलॉक करनी पड़ेगी, थोड़ा सा डिफिकल्ट है। बाकी देखो भाई अंदर का माहौल, अंदर के माहौल की करेंगे अभी बात बाद में, लेकिन है बहुत ज़बरदस्त भाई माहौल अंदर का। बाकी यहाँ पे बेल्ट लाइन की बात की जाए तो पूरा का पूरा ब्लैक ग्लॉसी में देखने को मिल जाता है, बट आपके जो ए पिलर और बी पिलर हैं आपको ब्लैक आउट देखने को मिल जाते हैं। ऊपर आपको पैनोरामिक सनरूफ देखने को मिल जाती है। बस वही मुझे एक छोटा सा छोटा सा बहुत ही ड्रॉबैक है कि थोड़ा सा ना इसको आपको अनलॉक करने में दिक्कत आने वाली है। बाकी डोर हैवी है भाई, hundred percent G N cap में तो इसमें भाई आने वाली है five out of five rating गाड़ी की।
ग्राउंड क्लियरेंस भी आपकी बहुत अच्छी दी गई है गाड़ी की। कहीं भी आपको जो अपाचर एंगल और डिपार्चर एंगल है तो कहीं ऐसा फील नहीं होगा कहीं गाड़ी लगेगी आपकी। बहुत ही ज़बरदस्त ग्राउंड क्लियरेंस है। रियर में भी डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाता है। फ्रंट में मैकफेसन का सस्पेंशन, रियर में टू स्पीम का आपको सस्पेंशन देखने को मिल जाता है गाड़ी के अंदर। और सस्पेंशन ट्रैवल भी काफ़ी ज़बरदस्त है गाड़ी का। बाकी देखो, लग नहीं रहा BMW का छोटा बच्चा भाई टाटा किस हिसाब की डिजाइनिंग कर रहा है भाई, नेक्स्ट लेवल की, बहुत ही ज़बरदस्त यार। बाकी अब पीछे का माहौल आपको दिखाता हूँ, जो इसमें कनेक्टेड रियर के टेल लैम्प मिलते हैं ना, वो मिलते हैं आपको बहुत ही कातिलाना। रात को जो इसके लुक आने वाली है ना गाड़ी की, टाटा का लोगो अगर हटा दिया ना कोई बता नहीं पाएगा कि टाटा की गाड़ी है ये, क्योंकि सीरियसली बता रहा हूँ X4 का आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि लग नहीं रहा कि छोटा बच्चा हुआ हो X4 का। बाकी कनेक्टेड रियर के टेल लैम्प मिल जाते हैं, curv डॉट ई वी की बैचिंग देखने को मिल जाती है, रियर में कैमरा हो गया। टाटा का भी थोड़ा सा डिजाइनिंग जो कलर में है चेंज करी गई है इस बार। रियर में defogger, shark fin antenna black colour में, पूरी ब्लैक पियानो में आपको कलर छत देखने को मिल जाता है। पीछे request parking sensors, reflector, reverse parking light, और आप देखिएगा नीचे सस्पेंशन ट्रेवल के लुक जो कि काफ़ी ज़बरदस्त है। टाटा के सस्पेंशन नो डाउट हर गाड़ियों के बहुत ज़बरदस्त हैं। एंड इसमें आपको एक फीचर दे दिया गया है आपका इलेक्ट्रिक ट्रंक गेट। आपको यहाँ पे बस अपने रिमोट में ही प्रेस करके रखना है, इलेक्ट्रिकली आपका भाई खुल जाएगा यहाँ का ट्रंक, जिसमें भाई बहुत ही ज़बरदस्त आपको स्टोरेज देखने को मिलती है। 500 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिल जाता है, पार्सल ट्रे हो गई है और 500 लीटर का बूट स्पेस भाई काफ़ी डीप बूट स्पेस है इसका। और उसके अलग आपको क्या मिल जाता है इसके अंदर 60-40 स्प्लिट सीट भी देखने को मिल जाती है, जिसके थ्रू आप अपना साढ़े नौ सौ से लेके एक हज़ार लीटर तक अपना बूट स्पेस एनहेंस कर सकते हैं। वही सेम आपको यहाँ से अनलॉक करना पड़ेगा, थोड़ा सा आगे पुश करेंगे तो 60-40 यहाँ पे स्प्लिट सीट आपको देखने को मिल जाती है। और बात करी जाए इसके स्पेयर व्हील की तो आपको यहीं नीचे ही देखने को मिल जाता है, एक इंच कम विदाउट अलॉय व्हील्स, रिम वाले देखने को मिलता है आपको, ये टायर जो सेशन देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे आपको की तो प्रीमियम देखने को मिल ही जाती है। बाकी यहाँ पे आपको बटन दे दिया गया है जिसको थ्रू आप प्रेस करोगे तो गाड़ी का जो ट्रंक है हो जाएगा अपने आप ही अनलॉक। और सीक्वेंशियल इंडिकेटर भी चलते हुए भाई बहुत ही ज़बरदस्त लगते हैं इस गाड़ी के। बाकी आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि जिससे मैं कंपेयर कर रहा हूँ X4 का बच्चा आपको लिटरली लग रही है या नहीं। इस कलर में शायद इतना ना लग रही हो, बट फिर भी मुझे भाई बहुत ही पसंद आ रही है गाड़ी। बाकी चलते हैं इंटीरियर में और करते हैं इंटीरियर की बातें। अच्छे खासा भाई डोर ट्रिम है, 90 डिग्रीज वाइड ओपन हो जाता है, इजी टू एक्सेस आपकी driving seat as well as आपका रियर कैबिन सीट्स। चलते हैं अंदर और करते हैं इसके फीचर्स को एक्सप्लोर, क्या क्या हमें भाई 21 लाख के अंदर देखने को मिल रहा है। तो भाई ये है इंटीरियर। देखो इंटीरियर में भी आपको बहुत ज़बरदस्त प्रीमियम फील आने वाली है गाड़ी की, ठीक है। सबसे बढ़िया तो 12.529 इंचज़ का हमें इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है। एक बार मैं गाड़ी करता हूँ स्टार्ट, ठीक है। ये हो गया भाई आपका वेलकम.
एसी को कर लेते हैं बंद। और क्या ज़बरदस्त। भाई देखो जैसे हमारा टाटा पंच वगैरह के अंदर की थीम आती है ना ग्रीन वगैरह कलर की तो वो सब आपको देखने को मिल जाती है। एडास लेवल टू देखने को मिल जाता है इस गाड़ी के अंदर हमें। और स्टेयरिंग कॉलम की बात की जाए तो हमारा भाई डेफिनेटली टिल्ट ओ, सिर्फ़ टिल्ट ही मिलता है भाई हमें इसमें टेलीस्कोपिक देखने को नहीं मिलता। फ़ोन कनेक्ट डिस्कनेक्ट करने के लिए ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के लिए वॉल्यूम इंक्रीज और डिक्रीज करने के लिए आपका वॉइस कमांड हो गई। एडाप्टिव क्रूज कंट्रोल हो गया लेन असिस्ट हो गया रियर कॉलिजन वार्निंग का ये आपका हो गया। ठीक है एडास लेवल टू है क्योंकि भाई इसमें और आपका यहाँ पे क्रूज कंट्रोल सेट करने के लिए ऑटोमेटिक हेडलैम्प का लीवर मिल जाता है वाइपर्स का लीवर मिल जाता है रेन सेंसिंग वाइपर हो गया पैडल शिफ्टर्स भी देखने को मिल जाते हैं। ये हो गया डेमिस्टर और पूरी आपकी हो गई भाई MID screen multiple information display जिसके अंदर की आप सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम हो गया एनर्जी एनालिटिक्स हो गया, क्योंकि भाई जैसे ईवी है कि कितनी वो है हमारी, कैसे हमने चलाई गाड़ी एंड कितना, कहाँ पे कैसी रेंज निकाली है टाइप्स नेविगेशन देखने को मिल जाएगा, सारी नोटिफिकेशन इसके अंदर आपको। और सारी आप इन्फॉर्मेशन जो होती है कि अपना एवरेज एक्चुअली में क्या देखने को मिला है, वो सब। रेंज दिखा रही है थ्री सिक्सटी टू किलोमीटर और इसकी जो भाई अभी क्लेम करी जा रही है पाँच सौ पचासी किलोमीटर तो आप मान सकते हो साढ़े चार सौ किलोमीटर तक की ये गाड़ी चल जाएगी, चार सौ से साढ़े चार सौ किलोमीटर चल जाएगी। बाकी यहाँ पे हमें ऑटोमेटिक आपको I R V M देखने को मिल जाता है, ये आपका हो गया सनशेड एंड यहाँ पे वैनिटी मिरर के साथ ड्राइविंग सीट पे। सबसे बढ़िया बात क्या भाई, इसमें आपको ह्यूज पैनोरामिक सनरूफ देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको ना सनरूफ के साथ अभी तो थोड़ा डार्क नहीं है, यहाँ पे एम्बियंट लाइटिंग का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ठीक है, आप ये देख सकते हो भाई क्या एम्बियंट लाइटिंग लग रही है इसमें, बहुत ही ज़बरदस्त। यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाएँगी एंड यहाँ पे आपको ऑल फोर पावर विंडो मिल जाती है, वन टच डाउन और आपको ऑप्शन नहीं मिलता है इसके अंदर। बाकी इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट एडजस्टमेंट मिल जाते हैं आपको ओ आर वी एम्स। एंड बीच में अब बात करें भाई सेंटर कंसोल की, तो यहाँ पे हमें 12.29 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाता है, जिसके अंदर की हमें Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth connectivity, wireless charging का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, एयर क्वालिटी इंडेक्स मिल जाता है, नेविगेशन मिल जाता है, इंटरनेट कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है और जो टच रिस्पॉन्स है भाई बहुत ही ज़बरदस्त है। और हमें भाई इसमें ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटर व्यू का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। एक बार मैं आपको कैमरा क्वालिटी भी दिखा देता हूँ। इसमें हम भाई अपना 360 डिग्री कैमरा भी चला सकते हैं। और भाई लिटरली यार टच स्मूथ, मतलब सफारी है मेरे पास, उससे तो बहुत ज़बरदस्त रिस्पॉन्स है यार इसका, एकदम मर्क्यूरी फ्लुएंट चल रहा है, बहुत ज़बरदस्त। और 360 डिग्री व्यू जो है हमारा सराउंड व्यू, ये है भाई इसके कैमरा क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त है। थ्री डी में भी आप देख सकते हो Tata Curv, बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी है लिटरली। भाई टाटा दिन बाय मतलब टाटा भाई डे बाय डे अपने आप को ऐसा चेंज कर रहा है, मार्केट खा ही जाएगा। अभी सुनने में भी आया है भाई कि मारुति सुजुकी को सरपास कर गया है। बाकी यहाँ पे आपको सॉफ्ट टच नहीं है, प्लास्टिक ही हार्ड प्लास्टिक मिलेगा, स्टिचिंग यहाँ पे मिल जाएगी ब्लू से कलर में और थ्री डी कुछ पैटर्न यहाँ देखने को मिल जाएगा, बहुत सुंदर लग रहा है, बहुत ही प्रीमियम।
ये आपके हो गया डेमिस्टर एंड ग्लोब बॉक्स की बात की जाए तो यहाँ पे इसका बटन देखने को मिल जाता है। ओहो, काफ़ी डीप ग्लोब बॉक्स देखने को मिल जाता है विद अ लाइट और कूल्ड ग्लोब बॉक्स देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं सारे, जिसके अंदर की आपको डी फॉगर ईयर का और यहाँ पे आपका वायरलेस जैसा होता है ना कि गाड़ी चार्ज करने के लिए हिल डिसेंट कंट्रोल के लिए बूट ओपन करने के लिए फॉग लैम्प और ये लॉक अनलॉक करने के लिए बूट ओपन करने के लिए three sixty degree view on करने के लिए, ये आपके एसी के सारे मोड्स बाकी यहाँ पे ट्वेल्व वाट का सॉकेट हो गया फोर्टी फाइव वाट्स की भाई यहाँ पे आपको केबल चार्जिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है यूएसबी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है यूएसबी केबल का। बाकी गियर नॉब मिल जाती है रिवर्स न्यूट्रल ड्राइविंग और ये आपकी हो गई पार्किंग ये सारे modes city eco sport mode मिल जाता है electronic power brake with auto hold feature पूरा का पूरा ब्लैक पियानो में आपको कवरेज देखने को मिल जाती है। ये हमारा हो गया भाई। यहाँ पे आपको मिल जाएगा चार्जिंग वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आर्म रेस्ट सॉफ्ट टच के साथ देखने को मिल जाता है। ठीक ठाक स्टोरेज देखने देखने को मिल जाती है इसके अंदर। और भाई सिटिंग जो है ना, काफ़ी अच्छी है। सिटिंग कुशनिंग भी काफ़ी अच्छी है और बहुत कंफर्टेबल गाड़ी के अंदर मैं बैठा हूँ। नो डाउट बहुत कंफर्टेबल गाड़ी है। और यहाँ पे आपको देखो एम्बेड लाइटिंग भी देखने को मिल जाती है गाड़ी के अंदर। यहाँ पे आपको एट वे सिटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और वेंटिलेटेड सीट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है आपको इस गाड़ी के अंदर। बाकी मैं करता हूँ अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट सीट और देखते हैं रियर में हमें क्या स्पेस देखने को मिलता है। अभी मैंने कर रखी है, अब चलते हैं रियर में और देखते हैं क्या स्पेस देखने को मिलता है हमें गाड़ी के अंदर। भाई सिक्स फीट मेरी हाइट है, काफ़ी अच्छा खासा स्पेस आपको रियर में भी देखने को मिल जाता है और थोड़ी सी रिक्लाइन है ये, अगर इंक्लाइन मैं कर देता आगे से तो और भी स्पेस मुझे मिल जाता। हाइट एडजस्टमेंट वाले हमें भाई हेड रेस्ट देखने को मिल जाते हैं सारे पीछे के और सबसे बढ़िया क्या भाई, हमें पैनोरामिक सनरूफ देखने को मिल जाती है। इतनी बड़ी नहीं है, लेकिन ना कूपे स्टाइल है तो उसके अकॉर्डिंग भाई बहुत अच्छी खासी हमें इसमें देखने को मिल जाती है सनरूफ। और ये आपका हो गया रिवर्स का, रियर का कैबिन का लैंप, ये सारे एयरबैग्स आपके हो गए हैं। और जैसे कि हमें पता है भाई टाटा हमारी बिल्ड क्वालिटी बहुत सॉलिड देती है और डेफिनेटली भाई इसकी फाइव स्टार रेटिंग आने वाली है। हम्प बहुत डिसेंट है, रियर का एसी वेंट हो गया। बीच में यहाँ पे आपको arm rest with two cup holder का फीचर देखने को मिल जाता है। सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सेट मैंने बताई दिया आपको। भाई अगर आप सेफ्टी की बात की जाए ना तो सेफ्टी में तो भाई हमें छह एयरबैग्स मिल जाते हैं, एबीएस विद ईबीडी की यूनिट मिल जाती है, सेंटर लॉकिंग देखने को मिल जाती है, ऑटो आईआरवीएम मिल जाते हैं हमें इसमें, और हमें इसमें फाइव आउट ऑफ़ फाइव जैसे हमें पता है सेफ्टी रेटिंग देखने को मिल जाती है, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम मिल जाता है, speed sensing auto door lock मिल जाते हैं, हिल असिस्ट मिल जाता है हमें, और हिल डिसेंट कंट्रोल भी मिल जाता है, थ्री सिक्सटी डिग्री व्यू मिल जाता है, और ग्लोबली एनकैप हमें भाई फाइव आउट ऑफ़ फाइव इसमें देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी अच्छी हमें इसमें बिल्ड क्वालिटी देखने को मिल जाती है गाड़ी के अंदर, और इसी गाड़ी के अंदर नहीं टाटा में सभी गाड़ियों में आपको बहुत ज़बरदस्त बिल्ड क्वालिटी देखने को मिल जाती है। एंड उसके साथ साथ हमें रियर में भाई यहाँ पे आइसोफिक्स सीट भी देखने को मिल जाती है। एंड यहाँ पे आपको ना एम्बिएंट लाइटिंग रियर में देखने को मिल जाती है। तो एम्बिएंट लाइटिंग का जो भाई इस बार डिजाइनिंग है काफ़ी अच्छी है, सामने भी बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है आपको इसमें, और आपके सनरूफ में भी, तो काफ़ी अच्छा डार्क में मज़ा आने वाला है गाड़ी के अंदर।
सो ये आपके इंजन ट्रांसमिशन के लुक 55 किलोवाट की बैटरी देखने को मिल जाती है। मोटर पावर 123 किलोवाट की, जो प्रोड्यूस करती है एक सौ पैंसठ B H with two hundred fifteen N M of torque with a regenerative braking system. Charger type 7.2 kilowatt का भी देखने को मिल जाता है। ई सी डी सी दोनों ही आपको चार्जिंग पॉइंट देखने को मिल जाती है। डायरेक्ट चार्जिंग में फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन जो है आपको वो 40 मिनट में अंदर 80 से 90 परसेंट गाड़ी उसमें चार्ज हो जाती है आपकी। और जो भाई रेंज है पाँच सौ पचासी किलोमीटर की क्लेम की जा रही है, बट कहीं ना कहीं चार सौ साढ़े चार सौ ही चलेगी। तो चार सौ साढ़े चार सौ की आपको भाई अच्छी खासी इसमें रेंज भी देखने को मिल जाती है। और ज़ीरो टू हंड्रेड कहीं ना कहीं आपकी एट सेकंड्स में गाड़ी कवर कर लेगी। तो अच्छा खासा भाई इसमें आपको ट्रांसमिशन जो दिया गया बहुत ही अच्छा खासा दिया गया। टॉप स्पीड I guess आपकी 180 से एक की इसकी आपको इसमें देखने को मिल जाएगी।
और भाई सबसे अच्छी पता है इसमें क्या चीज़ लगती है, इसमें लगती है कि बिल्कुल आपको ये B M W X four का बच्चे वाली लुक देगी। वो देखो कैसे जैसा कूपे स्टाइल दे रखा है ना, ये ये लिटरली बहुत ही ज़बरदस्त। अगर ऑन आप उसमें देखोगे सोशल मीडिया वगैरह पे देखोगे तो इतना अच्छा नहीं लुक दे रही होगी, शायद थोड़ी छोटी भी लग रही होगी, बट नो डाउट भाई रियल में फिजिकली अगर आप आके देखोगे तो बहुत ज़बरदस्त गाड़ी है और काफ़ी अच्छा डिज़ाइन दिया गया है। एकदम बी एम डब्ल्यू जो एक्स फोर है हमारी, उसका एक छोटा बच्चा जैसा लुक दे रहा है। तो नो डाउट भाई टाटा अपने डिज़ाइंस में कहीं भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं छोड़ रहा। और ऊपर से कुछ कुछ चीज़ें नई भी आई हैं। इंफोटेनमेंट सिस्टम बहुत ही बटरी स्मूथ है। कुछ भी उसमें जैसे छोटा मोटा लैग मेरी सफारी में वो मुझे अभी तक कहीं फील नहीं हुआ। काफ़ी अच्छे फीचर्स इसमें ऐड ऑन करे गए हैं, तो बहुत ही अच्छा काम किया गया Tata Curv पे।
यही था एक छोटा सा बेसिक सा रिव्यू, आया हो आप लोगों को पसंद आया होगा। तो Tata Curv बहुत ही अच्छी है भाई, बहुत सुंदर गाड़ी है। अगर आपको नियरेस्ट शोरूम में कहीं देखने को मिल जाएगा और देख के आओ, बहुत ही प्रैक्टिकल गाड़ी मुझे लगी। बी एम डब्ल्यू का सच्ची में छोटा बच्चा लगा। बाकी और भी अमेजिंग कंटेंट इसके ऊपर लाने वाले हैं इन अपकमिंग वीडियोस के अंदर। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर और मुझे कमेंट में जरूर बताना कि मेरी बात से सहमत हो या नहीं, बी एम डब्ल्यू का बच्चा लगता है या नहीं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी गाड़ी के साथ, अच्छे कंटेंट के साथ। Till then take care, bye bye, thank you.